चलिए खबरों में आगे बढ़ते बात कर लेते हैं। congress से इस्तीफा दे चुके पूर्व केंद्रीय मंत्री RPN Singh थोड़ी देर में ही bjp में शामिल हो सकते हैं। आज उन्होंने सबसे पहले अपने ट्विटर हैंडल से congress पार्टी का नाम हटाया, जिसके बाद से ही उनके congress छोड़ने की अटकलें तेज हो गई। इसके बाद उन्होंने सोनिया गांधी को इस्तीफा भेजकर साफ कर दिया कि वो अब congress में नहीं है। उन्होंने ट्वीट करके बताया कि वो राजनीति का नया अध्याय शुरू करने जा रहे हैं और ये अध्याय अब bjp से शुरू हो सकता है। साथ ही हम आपको बता दें कि कौन है RPN Singh. देखिए, झारखंड में congress के प्रभारी हैं, पूर्व सांसद हैं, सीपीएन सिंह के बेटे हैं और यूपी के कुशीनगर जिले के रहने वाले हैं। पूर्व केंद्रीय मंत्री और पूर्व सांसद करीब 4 दशक से राजनीति में सक्रिय हैं और 3 बार विधायक और 1 बार सांसद भी रहे हैं। पडरौना सीट से 3 बार विधायक रहे हैं। यूपीए में 2 में जो गृह राज्य मंत्री रहे हैं और यूपी यूथ congress के अध्यक्ष रहे हैं। 2009 में कुशीनगर से सांसद बने हैं। 2014 और 19 में लोकसभा चुनाव हालांकि हार गए थे। तो इस्तीफा सौंप दिया है, लेकिन अटकलें कहीं ना कहीं तेज हो गई है कि congress का दामन छोड़कर bjp का दामन, यानी कि bjp में शामिल हो सकते हैं। तो पूर्व केंद्रीय मंत्री थामेंगे bjp का दामन। हालांकि सस्पेंस अभी बरकरार है। कई राज्यों में congress की पार्टी प्रभारी भी रहे हैं। इस्तीफा सौंप दिया है सोनिया गांधी को। पूर्व केंद्रीय मंत्री हमारे साथ सुबोध कांत हमारे साथ जुड़ चुके हैं। सर, स्वागत है आपका Zee Bihar Jharkhand पर।
जी नमस्कार।
बिल्कुल, RPN Singh ने congress का दामन छोड़कर, क्या लगता है सर, bjp का दामन थामने वाले हैं? प्रतिक्रिया आपकी।
ये तो हाँ, मेरे ख्याल से जो congress हाईकमान नहीं समझ पा रही थी, लेकिन ये तो
हम्म हम्म
माधवराव सिंधिया के पीछे पीछे ही जाने वाले थे ये।
हम्म
और he is a good for nothing. इसने तो झारखंड को बर्बाद किया। हम लोग जैसे लोग 3-3.5 साल से कि इसको हटाइए वहां से, लेकिन दुर्भाग्य है कि कल इसका नाम स्टार प्रचारक में दिया और आज इसने पार्टी छोड़ के bjp ज्वाइन कर रहा है।
हम्म
ये मोर और लेस दिल्ली हाईकमांड को जो लोगों के असेसमेंट में जो होना चाहिए था उसमें उसका फायदा ये उठाया है, नहीं तो ये तो, बट जहां भी जाएगा ये पार्टी के लिए कोढ़ रहेगा। Is not good for anything.
hmm Hmm.
मैं उत्तर प्रदेश
लेकिन क्या लगता है सर, आप देख रहे हैं लगातार जिस तरीके से हम देख रहे हैं, ना सिर्फ इनका मैं जिक्र करूंगी, इससे पहले भी मैं जिक्र करूंगी, कहीं ना कहीं congress पार्टी में जिस तरीके से लोग पार्टी का दामन छोड़ रहे हैं, आपको क्या लगता है कि असमंजस्य यहाँ पर बैठ चुका है या फिर congress पार्टी में खुलकर चीजें सामने नहीं आती, अंदरूनी खिचड़ी, मैं इसे कहूंगी कि अंदरूनी खिचड़ी पक रही है वहां पर?
नहीं, अब पता नहीं congress पार्टी का जो कुछ संक्रामक काल तो है ही है, इसमें कहीं दो राय नहीं है।
जी।
नेतृत्व के सवाल पे भी सोनिया जी बेचारी है भी और हेल्थ के पॉइंट ऑफ व्यू से नहीं भी है, तो ये सारी चीजों के चलते पार्टी के अंदर भी एक बहस तो है ही है।
हम्म
और लेकिन इन सब चीजों में व्यक्तिगत तौर पे अगर कोई कहा जाए तो RPN Singh was good for nothing, और उसको झारखंड जैसे इम्पोर्टेंट राज्य में इतने लंबे समय तक छोड़ दिया था बिना किसी अकाउंटेबिलिटी के।
हम्म
उसने बहुत नुकसान किया वहां का, पार्टी का वहां बहुत नुकसान।
हम्म
मैं इतना ही कहता
सुबोध जी बिल्कुल, देखिए सर आपने कहा कि कहीं ना कहीं इन्होंने नुकसान किया, झारखंड का आप जिक्र कर रहे हैं कि इतनी बड़ी रिस्पॉन्सिबिलिटी उनको सौंपी गई, लेकिन आप ये भी कह रहे हैं कि कहीं ना कहीं दिल्ली में जो आला कमान बैठा हुआ है, क्या वो दरकिनार करता है तमाम चीजों को, पार्टी के अंदर जितने भी नेता है, राजनेता है उनको?
नहीं। मैं आपको एक बात जो कहा कि पार्टी के अंदर संगठनात्मक तौर पे
जी जी, सोनिया जी है भी या नहीं भी है, ये भी आपने जिक्र किया।
मतलब एक अनसर्टेनिटी की स्थिति जो बनी हुई है और उसमें कोई एक आदमी होता जो फाइनल हमारा होता, वो दौर नहीं है। वो कोई हमको छुपा के बोलने से कोई ये नहीं है, फैक्चुअल है कि congress के पास अब उसका फायदा ऐसे लोग उठा करके लंबे समय तक नुकसान करके और उसके बाद उसको उसकी कीमत किसी दूसरी पार्टी में जाके वसूल रहे हैं। अब आप बताइए, कल उसका नाम स्टार प्रचारक में दिया गया था उत्तर प्रदेश के, तो असेसमेंट में कहीं ना कहीं फेलियर हो रहा है ना। Hello hello.
चलिए मनीष जी, आप तक आवाज पहुंच पा रही है? चलिए, लगता है संपर्क टूट गया है, दोबारा जुड़ने की कोशिश करेंगे। तो ये बड़ी जानकारी हम आप तक पहुंचा रहे हैं।
तो RPN singh का इस्तीफा और साथ ही कहीं ना कहीं जो अब अटकलें हैं वो तेज हो गई है। BJP का दामन थाम सकते हैं, ये बड़ी जानकारी हम आप तक पहुंचा रहे हैं। कई राज्यों में congress के पार्टी प्रभारी भी रहे हैं और कुशीनगर से 2009 में सांसद भी बने। 2014-2019 में लोकसभा चुनाव हालांकि हार गए थे। ये बड़ी जानकारी हम आप तक पहुंचा रहे हैं। तो बड़ी और अहम खबर, पूर्व केंद्रीय मंत्री थामेंगे BJP का दामन। वहीं आपको बता दें कि राजेश ठाकुर अध्यक्ष हैं congress के झारखंड से। चलिए उनका क्या कुछ कहना है, इसको लेकर उनकी प्रतिक्रिया सामने आई है, आपको सुनवाते हैं।
झारखंड के लोगों के नाराजगी से तो जहां जो मैं अध्यक्ष हूं तो मेरे से भी बहुत लोगों को नाराजगी होगी, वो प्रभारी थे उनसे भी नाराजगी रही होगी, उससे कोई फर्क नहीं पड़ता है कि कौन किससे नाराज है। अब उन्होंने कुछ अपना सोच करके ही इस तरह का निर्णय लिया होगा।
आप क्या चाहते हैं, अगला प्रभारी कौन होना चाहिए झारखंड?
देखिए, ये हमारा विषय नहीं है, ये हमारी अध्यक्षा आदरणीय श्रीमती सोनिया गांधी जी, हमारे जो संगठन के प्रभारी हैं आदरणीय केसी वेणुगोपाल जी, वो तय करते हैं कि कौन कहाँ का प्रभारी होगा। और पार्टी में बहुत सारे सीनियर लीडर्स हैं, वो अपनी राय रख सकते हैं। मैं तो अदना सा congress पार्टी का सिपाही हूँ, जो भी प्रभारी हमारे आएंगे हम उनका स्वागत करेंगे।
चलिए फिलहाल वक्त तो चला है छोटे से ब्रेक का, जल्द हाजिर होंगे।